तो हेलो दोस्तों, नमस्कार, जय हिंद, जय भारत। कैसे हो आप सभी लोग? उम्मीद करता हूँ अच्छे होंगे। स्वागत आपका अपने YouTube channel sharma reasoning classes के अंदर। और दोस्तों, पूरे देश में हर्षोल्लास का माहौल बना हुआ है क्योंकि जो लोकतंत्र का सबसे बड़ा पर्व है वो आज है और आज जो है चुनाव के नतीजे आ चुके हैं। चाहे वो हम स्टेट लेवल की बात करें, चाहे हम लोग उसको सेंट्रल लेवल की बात करें। तो दोस्तों, इसको अगर हम थोड़े से पॉइंट ऑफ व्यू में लेकर के चले एग्ज़ाम के, कि जो कॉम्पिटिटिव एग्ज़ाम्स है उसके अंदर आप आगे का क्या नज़रिया देखते हैं, तो वो मैंने सोचा कि आपके साथ कुछ डिस्कशन किया जाए, कुछ नॉलेज शेयर किया जाए, कुछ आपका नॉलेज भी जान लिया जाए, ठीक है। तो दोस्तों, अब की बार आपको पता है केंद्र में किसकी सरकार बनेगी और उसका आगामी भर्ती परीक्षाओं पर क्या असर रहने वाला है, वो अपने एक ब्रीफ एनालिसिस करेंगे और उसके अलावा आपको जो चीज़ लगती है वो आप लोग मुझे बताना, ठीक है। ये जस्ट ए नॉर्मल वीडियो है, सिर्फ इस बात का डिस्कशन करने के लिए कि आगामी जो हमारे एग्जाम्स आने वाले हैं उसके ऊपर क्या प्रभाव पड़ने वाला है। तो चलिए दोस्तों, वीडियो को स्टार्ट करते हैं। बहुत ही प्यारी वीडियो यार, कंट्रीब्यूट जरूर करना, कमेंट जरूर करना, आपकी वैल्यूएबल राय मुझे जरूर चाहिए, ठीक है। तो चलिए स्टार्ट करते हैं। देखिए, यहाँ पे अगर हम बात करें state level versus central level की, तो यहाँ पे आपको पता ही है कि दो जो पार्टीज है वो काफ़ी टक्कर में चल रही है, ठीक है। और सिंबल आप लोगों ने देख ही लिया है, नाम लेने की कोई जरूरत है ही नहीं क्योंकि आप सभी लोग अच्छे से जानते हो इन दोनों पार्टीज को, ठीक है। अब दोस्तों ये देखिए कि एक तो स्टेट लेवल की बात है, स्टेट लेवल में आपको पता ही है कि राजस्थान के अंदर जो है वो किसकी कितनी सीटें गई है। कमेंट सेक्शन में मुझे कमेंट करके बताना किसकी कितनी सीटें गई है। वैसे मैं आपको हिंट बता देता हूँ कि bjp आगे चली है, है ना, bjp की मैक्सिमम सीट्स गई है, उसके बाद Congress की गई है। मुझे कमेंट करके बताना कि कितनी कितनी सीट्स गई है, देखते हैं आपका जनरल नॉलेज कितना है, ठीक है। अब हम बात करते हैं कि देखो, एक तो सरकार बनेगी स्टेट लेवल के ऊपर उसका क्या इंपैक्ट पड़ेगा और सेंट्रल लेवल पर उसका क्या इंपैक्ट पड़ेगा। स्टेट लेवल के ऊपर जो हाल ही में जो गवर्नमेंट चल रही है उसके अंदर आपने देखा होगा कि एग्जाम्स को लेकर के काफ़ी ज़्यादा उथल-पुथल रहती है। तो अब हो सकता है कि जब सेंट्रल सरकार जो है वो जब एक स्टेट की गवर्नमेंट के अंदर, जब सेंट्रल गवर्नमेंट एक स्टेट की गवर्नमेंट में थोड़ा सा इंटरफेयर करने लग जाए, तब जो नतीजे होते हैं वो काफ़ी अलग देखने को मिल सकते हैं, ठीक है। यानी कि देखो, जब मान लो कि bjp की सीट ज़्यादा आ गई है, bjp का जो आंकड़ा है वो ज़्यादा रहा है, तो bjp इस बात पे ज़रूर ध्यान देगी, bjp इस बात पे ज़रूर फोकस करेगी कि वहाँ पे एग्ज़ाम्स को लेकर के विद्यार्थियों को परेशानी ना हो, क्योंकि जो युवा हैं वो कल के आने वाले वोटर भी हैं, ठीक है, और आगे की सीट्स के लिए भी उम्मीदवार भी हो सकते हैं। तो इसलिए उनके एग्ज़ाम्स में कोई कमी बस ना रहे और उनको किसी भी तरह की तकलीफ ना हो, ये यहाँ पे देखने को मिल सकता है। क्योंकि जो करंट जो गवर्नमेंट रही है उसके अंदर थोड़ा सा उथल-पुथल आपने देखा भी है, ठीक है, उसको कोई बताने की आवश्यकता नहीं है, उसमें थोड़ा सा उथल-पुथल रहा है। वहीं अगर अपने बात करें स्टेट सेंट्रल लेवल की, तो सेंट्रल लेवल पे भी यहाँ पे वन साइडेड जीत यहाँ पे दिख रही है और सेंट्रल लेवल के ऊपर भी इसका काफ़ी इंपैक्ट पड़ने वाला है। अब दोस्तों अगर मैंने बात करें कि which is better for exams, तो देखिए एग्जाम्स के लिए पहली बात तो कोई भी गवर्नमेंट बढ़िया नहीं होती और दूसरी बात सारी गवर्नमेंट बढ़िया होती है। ये थोड़ा सा गहरा पॉइंट है, ये ध्यान से समझना। मैंने क्या कहा कि पहले नंबर पे पॉइंट है कि कोई गवर्नमेंट बढ़िया नहीं होती है और दूसरे नंबर पे पॉइंट है कि सारी गवर्नमेंट बढ़िया होती है। ऐसा मैंने क्यों कहा? क्योंकि देखो दोस्तों, ये डिपेंड करता है कि वहां पे जो गवर्नमेंट है उसने सिस्टम कैसे लागू किया है। सिस्टम इन द सेंस कि वहां का प्रशासन कैसा है, प्रशासनिक अधिकारी कैसे हैं, उनकी सूझबूझ नॉलेज कैसा है, उनकी कमांड, कंट्रोल एंड कमांड की जो पावर है वो कैसी है, ठीक है ना। अगर अपने बात करें कि इसका आपने कैसे देखेंगे कि इसका एनालिसिस कैसे किया जाए, तो आप लोग एक काम कर सकते हो, आप लोग स्टेट्स के आंकड़े उठाओ, ठीक है, आप लोग स्टेट्स के आंकड़े उठाओ। अब आप लोग ये देखो कि जिसमें bjp थी और जिसमें Congress थी, उन दोनों के आंकड़े उठाओ और ये देखो कि किसमें पेपरों में गड़बड़ियां ज़्यादा हुई है, कौन सी गवर्नमेंट के अंडर में। देखो मैं गवर्नमेंट को टारगेट नहीं कर रहा हूँ, मैं आपका एक जनरल नॉलेज जो है मैं आपको बता रहा हूँ कि आपको अगर देखना, क्योंकि मेरे को काफ़ी सारे विद्यार्थियों ने मैसेज भी किए थे कि सर जो सेंटर में जो गवर्नमेंट बन रही है क्या उसका फ़र्क पड़ेगा एग्जाम्स के ऊपर, इसके ऊपर एक एनालिसिस कीजिए। तो वो मैं आपको बता रहा हूँ, आप लोग आंकड़े उठा करके देखो कि क्या जो सेंट्रल करंट गवर्नमेंट है उसके एग्जाम्स के अंदर कितना भागीदारी रही है और जो स्टेट गवर्नमेंट है उसके एग्जाम्स में कितनी भागीदारी रही है, तो आपको जो है अपना सवाल देखने को मिल जाएगा। रही बात भर्तियों की, तो नो डाउट वैकेंसीज हर गवर्नमेंट निकाल रही है, हर एक गवर्नमेंट वैकेंसीज निकालती है, क्योंकि हर एक गवर्नमेंट को अपने डिपार्टमेंट के अंदर नंबर ऑफ पर्सन जो है वो फुलफिल करने होते हैं, जो कार्यकर्ता है वो फुलफिल करने होते हैं। आई बात समझ में? अब दोस्तों मैं आपका जो पॉइंट ऑफ व्यू है वो जानना चाहता हूँ, मुझे कमेंट सेक्शन में कमेंट करके बताओ कि यार आपको किस तरफ रुझान लग रहा है, कमल या हाथ का पंजा, किस तरफ रुझान लग रहा है कि जो सेंट्रल स्टेट, सेंट्रल गवर्नमेंट है वो किस तरफ जाएगी। और कुछ स्टेट में हमने देखा भी है कि काफ़ी मतलब अच्छे नतीजे भी रहे हैं, जैसे कि अगर अपने बात करें उड़ीसा की, तो वहाँ पे मतलब कि पुराने से पुराने गढ़ जो है वो भी ध्वस्त कर दिए गए हैं। तो आप लोगों का रुझान ज़रूर से ज़रूर बताना दोस्तों, आप लोग किसको लाइक करते हो। मतलब आपको अगर यूँ बोला जाए कि एक पॉलिटिशियन, एक पॉलिटिकल आइकॉन अगर आपको देखना हो एक चेहरा, तो आप लोग किसे देखना पसंद करोगे, मुझे कमेंट सेक्शन में कमेंट करके बताना। और दोस्तों ये जो गवर्नमेंट है इसका आने वाले एग्जाम्स के ऊपर क्या इंपैक्ट पड़ने वाला है, आने वाली भर्तियों में क्या कुछ सुधार होने वाला है, क्या आपको लगता है कि ये जो करंट गवर्नमेंट जो बनेगी वो आगे आने वाली शिक्षा नीतियों के अंदर सुधार कर पाएगी, वो भी मुझे कमेंट सेक्शन में कमेंट करके बताना। ठीक है दोस्तों, तो आपकी राय जाननी थी इस वीडियो के माध्यम से। अब उम्मीद करता हूँ आप लोग बैक टू बैक फटाफट कमेंट करोगे। अगर आपके कमेंट आए तो मुझे बहुत अच्छा लगेगा। ठीक है, तो ठीक है दोस्तों, मिलते हैं अपने नेक्स्ट वीडियो में, तब तक के लिए बाय, टेक केयर, जय हिंद, जय भारत, लव यू ऑल।